हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आईएस पिसे जोन, मैं हूँ सुनु कुमार, आज हम बात करने वाले हैं 69th BPSC के संदर में दोस्तो जैसा कि आपको मालूं होगा कि 68th BPSC का एक्जामिनेशन वारा फेवरी 2013 को संपन हो चुकी है और अब बात है 69th BPSC examination को लेकर के कि आखिर इसका examination कब आयजित की जाएगी तो आपको बता दें कि 69th BPSC का examination 30 September 2023 को आयजित की जानी है और यह जो examination होगा वा combined examination होगा combined का अर्थ है कि यहाँ पे civil services का पद, CDPO का पद और auditor officer का पद, auditor का पद यह सब जो पद हैं सब इसमें समलित किया जाएंगे और सारे पद को मिला करके ही combined examination का आयजित किया जाएगा तो यह examination जो है 30 September को आयजित होनी है और अब हम बात करेंगे आखिर क्या होनी चाहिए हमारे रननिती 69th BPSC के examination को लेकर के दोस्तों जैसा कि हम आपको बता दें कि 68th BPSC में जो भी प्रशन पत्र पूछे गए थे उसमें fact-based question बहुत ही कम थे और conceptual question बहुत ही जादा थे तो अब समय का demand है कि आप एक बार NCRT book को अध्यान जरूर करें उसमें हम आपका शहयोग जरूर करेंगे हम लोग अब एक NCRT book का एक series रूप कर रहे हैं जो कि 6 class 6 लेकर के class 12 तक का all subject को हम लोग cover कराएंगे तो आप लोग इस series को जरूर देखेंगे और दूसरा हम लोग Lucent objective book जो है उसके MCQ को solve करेंगे दोस्तों आप यह भी किजिए और आगे जो भी होगा हम लोग अपना plan बताएंगे और आप उसे जरूर वीडियो को देखिएगा जिससे कि आपको benefit होशक है चलिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद